हेलो एवरीवन, मैं राजेश भंडारी आप सबका स्वागत करता हूं अपने चैनल electrical adda में। आज जो हम नेक्स्ट वीडियो लेकर आए हैं वो लेकर आए हैं हम विभवमापी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, potentiometer कहते हैं इसे। ये आपके एग्जाम व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है और फ्यूचर में भी आपसे ये पूछा जा सकता है। तो इसका नॉलेज आपको होना चाहिए कि कैसे आपका ये दिखता है, कैसे ये वर्क करता है, ठीक है, क्या काम ये करता है। तो विभवमापी सबसे पहले आपको ये याद होना चाहिए कि विभवांतर को मापने के काम आता है, ठीक है। विभवांतर कैसे नापते हैं हम? दो पॉइंट के बीच में। तो दो पॉइंट के बीच में विभवांतर को नापने के काम आता है और सेल का ईएमएफ भी हमसे निकालते हैं। तो सेल का ईएमएफ इसकी ये क्या होती है, इसका उपयोग होता है, यानी potentiometer से हम सेल का ईएमएफ भी निकाल सकते हैं, ठीक है, यानी इसकी एप्लीकेशन में आता है ये। साथ में हम सेल का आंतरिक प्रतिरोध भी निकाल सकते हैं इस वाले विभवमापी से, ठीक है। तो ये सब उसकी जब हम वो पढ़ेंगे ना उपयोग, कहाँ कहाँ विभवमापी उपयोग होता है, तो वहां पे हम पढ़ेंगे कैसे हम इसका आंतरिक प्रतिरोध, ठीक है, और सेल का ईएमएफ को कैसे हम एक दूसरे के साथ कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है, तुलना कर सकते हैं, सेल का ईएमएफ कैसे निकाल सकते हैं वो हम इसी वीडियो में देख सकते हैं, देख लेंगे, ठीक है। तो ये आपको याद होना चाहिए कि विभवांतर को निकालने के लिए यूज होता है और सेल के ईएमएफ को निकालने के लिए यूज होता है। वैसे हम वोल्ट मीटर को भी यूज करते हैं विभवांतर निकालने के लिए, ठीक है। वोल्ट मीटर किसी भी दो पॉइंट के बीच में वोल्ट मीटर लगा दो पैरेलल में, तो वो आपका विभवांतर बताता है, मगर ये ज्यादा एक्यूरेट बताता है आपका, ठीक है, सही से बताता है, मतलब विभवमापी जो होता है ज्यादा एक्यूरेट बताता है, इसलिए हम इसका उपयोग करते हैं। और सब जगह हम इसका यूज नहीं कर सकते, इसलिए हम ज्यादातर, क्योंकि ये छोटा सा होता है तो कहीं भी हम इसको फिट कर सकते हैं, इसलिए वोल्ट मीटर को ही हम ज्यादा यूज करते हैं। जबकि ज्यादा अच्छे से कौन मेजर करता है आपका विभवमापी, ठीक है, ये अच्छे से माप लेता है। तो सबसे पहले हम इसकी रचना देखते हैं। ये आपको पता चल गया क्या काम आता है, विभवांतर और सेल का ईएमएफ को ज्ञात करने के लिए उपयोग में करते, ज्ञात करने के लिए करते हैं इसका, ठीक है। तो रचना यानी कंस्ट्रक्शन किस तरीके से आपको दिखेगा, दिखता है या कैसे कैसे हम इसको बनाते हैं। तो जब भी आप कभी अपनी लैब में जाओगे या कभी आप एक्सपेरिमेंट करोगे तो आपको जो विभवमापी है वो कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। यानी इस पे कुछ आप ए बी दो पॉइंट होंगे, जिसमें ए पॉइंट में क्या होगा आपका, यहाँ पे आपका एक स्केल होगा जिसमें जीरो से लेकर हंड्रेड तक नंबर होंगे, ठीक है, एक स्केल होगा, उसके ऊपर आपका एक सेल भी लगा होगा ऐसे, ठीक है, जो किससे कनेक्ट होगा, एक गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट होगा। गैल्वेनोमीटर क्या करता है, करंट की उपस्थिति को बताता है, यानी इस तार में करंट है या नहीं है वो आपको बताता है। तो इसमें एक सुई होती है जो आपकी विक्षेप होती है, डिफ्लेक्ट होती है इधर उधर, तो उससे हमें पता चल जाता है इस तार में करंट है या नहीं है। उसको हम लगा देते हैं किससे, जॉकी से, ठीक, जॉकी को हम इस तार में टच करते हैं, ठीक है, ये जॉकी होती है आपकी। और ए पॉइंट को हम एक दूसरे सेल से यानी दूसरी बैटरी से कनेक्ट करते हैं, लगा देते हैं, जिसमें हम एक यहाँ पे कुंजी यानी एक स्विच लगा देते हैं, रियोस्टेट लगा देते हैं। रियोस्टेट क्या करता है, धारा को कंट्रोल करने, यानी इस, इस तार में जो धारा करंट आ रही है उसको कंट्रोल करते हैं, ठीक है, और उसको बी से, वो जो तार होती है वो बी से टच होती है आपकी। तो ये आपका प्राथमिक परिपथ होता है, ये जो बैटरी वाला है, और ये सेल वाला जो है द्वितीयक परिपथ होता है, तो इस तरीके से आपको वो लैब में दिखाई देगा। जब भी आप विभवमापी को देखोगे तो इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ पे ये तार होती है, ठीक है, और ये तार जो होती है कुछ इस तरीके से लगी होती है। ये यहाँ पे आपका क्या होता है, तांबे से ये फिक्स होती है। ये जो है, ये जो तारे यहाँ पे तांबे से ये फिक्स होती हैं आपकी, ठीक है, ये इस तरीके से यहाँ पे कोने कोने में आपको तांबा दिखेगा, जिसके ऊपर आपकी तार को क्या होगा, कसा होगा, ठीक है। तो ये जो तार होता है इसका प्रतिरोध क्या होता है, विशिष्ट प्रतिरोध अधिक होता है, निम्न प्रतिरोध माप गुणांक होता है, किसका होता है, ये मैग्नीन का होता है और कांस्टेंट का यूज करते हैं। इसी तार को हम कहाँ पे भी यूज करते थे, इससे पहले जो हमने पढ़ा था मीटर सेतु, उसमें भी हमने यही तार यूज करी थी। और कितना मीटर, दस मीटर लंबा होता है, यानी ये ऐसे दस मीटर का होता है टोटल, मतलब एक मीटर का ऐसे करेंगे, फिर इस तरीके से एक मीटर ये, फिर एक मीटर, इस तरीके से इसको फैलाया होता है। जब भी आप लैब में देखोगे तो आपको एक तार इस तरीके से दिखेगी फैली हुई, और होती कितनी है टोटल ये दस मीटर आपकी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको दिखेगा ये। तो मैंने इसलिए बताया, बनाया है ये। आपकी बुक में दूसरा दूसरा डायग्राम भी बनाया होता है कभी-कभी, मगर जो आपको कभी जाओगे लैब में तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा, मगर आपको एग्जाम में ये नहीं बनाना, बना सकते हो इसको भी, मगर जो है आप दूसरा बना सकते हो उसमें छोटा सा डायग्राम, वो आपका जल्दी बनेगा और उसमें आप अच्छे से समझ भी लोगे, ठीक है। तो उसको हम देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो पहले आप इसको याद रख लेना, इसमें दो, एक बैटरी, एक सेल और बाकी इस, ये आपका क्या हो गया, स्विच हो गया, कुंजी हो गई, रियोस्टेट और गैल्वेनोमीटर लगा होता है, एक तार होती है ये, ठीक है, जो तांबे से कसी होती है, और ये जॉकी लगी होती है आपकी, ठीक है, मैग्नीन और कांस्टेंट का ये तार होता है आपका। अब हम इसका देखते हैं क्या सिद्धांत। तो सिद्धांत के लिए हमें इसमें दूसरा डायग्राम बनाना होगा, तो उसको हम पहले उसको बना लेते हैं। वो इसका शॉर्ट डायग्राम, शॉर्ट डायग्राम होगा, ठीक है, होगा यही, उसका शॉर्ट में बना देंगे। तो देखिए किस तरीके से बनाते हैं हम इसको। तो इसमें क्या करेंगे हम, सबसे पहले जो हमने ये बैटरी देखी थी यहाँ पे, इसको बना लेते हैं बी वन को। बैटरी का प्लस माइनस प्लस माइनस, ठीक है, ये आपकी बैटरी बी वन होगी। बी वन से आपका क्या लगा हुआ है, एक स्विच लगा हुआ है, कुंजी और एक रियोस्टेट लगा है। तो सबसे पहले हम उसी को लगा देते हैं, ये हमने लगा दिया और एक रियोस्टेट लगा दिया, ठीक है। रियोस्टेट को हम इस तरीके से ही बनाते हैं। ये आपका आ गया, ये आपका पॉइंट ए था, इसमें बैटरी से जो लगा हुआ था कौन सा था, पॉइंट ए, ठीक है। तो इसको देख लेना, यहाँ पे पॉइंट ए से लगा हुआ है, ठीक। उसके बाद हम क्या करेंगे, पॉइंट ए या इसको मत लो, इसको थोड़ा नीचे लेके आ जाओ, यहाँ पे पॉइंट ए ले लो, ठीक है, इसको रहने दो। तार को हम नीचे लेके आए जो पॉइंट ए से लगा हुआ है, ए, और ये आपका पॉइंट हो जाएगा बी, ठीक है, पॉइंट बी हो गया। इसके बीच में लगे हुए ना सारे, देखो ए और बी के बीच में, तो वही हमने बना दिया है ए और बी के बीच में। और यहाँ पे हमने एक तार लगा दिया आपकी है, ये कौन सी तार है जो ये आपकी इस तरीके से जा रही थी ना, तो इसको हमने केवल सीधा बना दिया बस, और कुछ नहीं। ऐसे घुमा के ना बना के हमने इसको क्या कर दिया, सीधा कर दिया। दस मीटर का तार जो ले लिया सीधा ले लिया। तो यही इसका शॉर्ट डायग्राम है, ठीक है। अभी हमने ये सेल भी लगाना है और एक गैल्वेनोमीटर भी लगाना है। तो इसको हम कहाँ लगाएँगे, इसको हम लगाएँगे यहाँ। ए से देखो ये लगा हुआ है, तो यहीं से हम इसमें लगा देंगे यहाँ पे सेल प्लस माइनस, ठीक है। और यहाँ पे हम इसमें लगा देंगे गैल्वेनोमीटर, और गैल्वेनोमीटर में आपकी क्या है, एक जॉकी होती है जे, जो इस जो जॉकी को हम क्या करते हैं, इस तार में इस तरीके से यहाँ पे टच करते हैं, ठीक है। तो ये इसका क्या हो गया, डायग्राम हो गया, चित्र हो गया। अब इसका सिद्धांत क्या है, इसका सिद्धांत होता है आपका, ये डायग्राम तो समझ में आ गया होगा जो हमने यहाँ बनाया है पूरा, उसी को मैंने इस तरीके से बना दिया। एग्जाम में आपको यही वाला बनाना है ताकि आप इसको जल्दी से बना सको और इजी भी है, ठीक है। अब इसका सिद्धांत क्या है, इसका सिद्धांत है जो इसमें विभव विभवांतर होगा वो समानुपाती होगा लंबाई के, ठीक है। तो हम कैसे, देखो आपके पास एक तार है, तो जब आप इस तार को यहाँ से मान लो यहाँ से आप करंट दे रहे हो, या इस पॉइंट इन दो बिंदुओं के बीच यहाँ से आप विभवांतर को अप्लाई कर रहे हो, यानी विभवांतर दे रहे हो इसे, यानी वोल्टेज दे रहे हो या करंट दे रहे हो, तो जब यह करंट यहाँ पे चलेगा आपका, तो मान लो इतनी लंबाई है, ये आपकी लंबाई है, जब इतनी लंबाई में आपका करंट जाएगा तो यहाँ पे जो विभव पतन होगा वो कम होगा, फिर थोड़ा और जाओगे तो यहाँ पे विभव पतन थोड़ा ज्यादा होगा, यानी वोल्टेज होगा धीरे धीरे यहाँ पे खर्च होता रहेगा आपका, ठीक है। तो विभव पतन यहाँ थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, यहाँ मतलब यहाँ से यहाँ तक ज्यादा हो जाएगा, फिर यहाँ से यहाँ तक और ज्यादा हो जाएगा, फिर यहाँ से यहाँ तक और ज्यादा हो जाएगा, यानी जैसे जैसे आप आगे तक चलते रहोगे विभव का जो पतन होगा, विभवांतर जो होगा वो बढ़ता रहेगा आपका, ठीक है। आपको पता है लंबाई के समानुपाती, तो जैसे जैसे इस तार की लंबाई बढ़ती रहेगी विभवांतर भी होगा जो होगा आपका वो बढ़ता रहेगा। यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक का विभवांतर कम होगा, यहाँ से यहाँ तक का थोड़ा और ज्यादा होगा, यहाँ से यहाँ तक का और ज्यादा होगा, यहाँ से यहाँ तक का और ज्यादा होगा, ठीक है। तो यही सिद्धांत हम यहाँ पे यूज करेंगे। हम क्या करेंगे, जॉकी को यहाँ पे टच करेंगे, ये तार ए बी में, ठीक है। एक विभवांतर हम यहाँ से, यानी एक बैटरी से और एक सेल से आपका इसके अंदर करंट जा रहा है। तो होगा क्या, जब आप इस सेल, इस जॉकी को इस तार के ऊपर टच करोगे, तो सपोज मान लो आपने यहाँ पे टच कर दिया, अभी आपको यहाँ पे इस पॉइंट को पी ले लेते हैं, तो इस वाले को ले लेना हम पी वन, ठीक है। तो क्या होगा इस केस में, इस केस में क्या होगा, जब आपने इसको यहाँ पे लगाया तो ये जो गैल्वेनोमीटर है इसकी सुई में जो सुई होगी वो एक दिशा में मुड़ जाएगी। सपोज इस दिशा में मुड़ गई, जैसे ऐसे थी तो इस तरीके से। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे देखो एक करंट यहाँ से भी आएगी और एक सेल से भी आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो विभव, जो यहाँ पे आपका विभवांतर होगा ए पी वन के बीच में, जो वी ए पी वन होगा, वो सेल के विभव से क्या होगा, कम होगा। यानी इसका विभव ज़्यादा होगा, इसका विभव कम होगा, क्योंकि अभी आपने केवल यहाँ से यहाँ तक का ले रहे हैं। तो मैंने अभी बताया था ना, जैसे लंबाई बढ़ती रहेगी, विभवांतर भी बढ़ता रहता है। तो सपोज़ अभी आपने यहाँ से यहाँ तक का लिया है तो यहाँ पे जो वी ए पी वन होगा वो अभी कम है। क्या है? कम है इससे। किससे? सेल के ईएमएफ से। तो इस इस केस में क्या होगा, दो करंट आ रही है तो जो आपकी परिणामी करंट होगी, जो एक गैल्वेनोमीटर से जाएगी, वो किसके कारण जाएगी? यानी इन दोनों में से केवल एक ही करंट आपकी जाएगी। तो कौन सी जाएगी? क्योंकि सेल का ईएमएफ ज़्यादा है तो इससे जो करंट जाएगी वो ज़्यादा होगी। तो यहाँ से जो आपकी करंट जाएगी वो इस तरह के जाएगी, कहाँ से? ऐसे जाएगी, ऐसे जाएगी और फिर ये गैल्वेनोमीटर से होते हुए फिर वापस आ जाएगी। ठीक है, यानी जो करंट की दिशा होगी वो कौन सी होगी? A P one E, A P one E, इस तरीके से जाएगी। दूसरा केस हम लेंगे, सपोज़ हमने क्या करा, अब यहाँ पे टच कर दिया इसको, इस बिंदु को हमने ले लिया P2। अब देखो यहाँ से यहाँ तक की लंबाई ज़्यादा हो गई तो आपका क्या हो जाएगा, वी ए पी टू की जो मान होगा, यानी यहाँ से यहाँ तक का जो विभवांतर होगा वो सेल के विभवांतर से क्या हो जाएगा, सेल के जो विभव है उससे ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, यानी यहाँ से यहाँ तक का जो विभव है वो ज़्यादा हो गया और सेल का विभव कम हो गया। अब जो धारा होगी वो कौन सी जाएगी, बैटरी के कारण होगी। इससे पहले वाले किसके कारण जा रही थी, सेल के कारण जा रही थी ना, ए पी वन ई, ये वाली करंट। अब जो होगी सेल किससे जाएगी, तो इसकी दिशा क्या होगी, इसकी इसकी दिशा हो जाएगी आपकी इस बैटरी से जाएगी। तो बैटरी से जो करंट जाएगी वो क्या जाएगी, ए पी टू ई। ठीक है, इससे पहले जो जा रही थी A P two A P one E गई थी, अब की बात जो जाएगी ए नहीं ऐसे जाएगी ये वाली ए ई पी टू। ठीक है, ए ई पी टू होगी, ऐसे जाएगी, यानी ये जो करंट होगी ये सीधा ऐसा आएगी, ऐसे जाएगी, और ये जो गैल्वेनोमीटर है ना इसकी सुई को क्या करेगी, इस दिशा में मोड़ देगी। जब आपकी करंट ऐसे गई थी तो इस दिशा में मुड़ी थी, और जब आपकी करंट अब ऐसे जा रही है तो अब इस दिशा में मुड़ जाएगी। ठीक है, तो ये दो केस हो गए। तीसरा केस क्या होगा, अब P1 P2 के बीच में एक पॉइंट ऐसा होगा जहाँ पे आपकी जो ये सुई है वो सीधी रहेगी, यानी इसमें शून्य विक्षेप की स्थिति बोलेंगे इसे, इसमें आपकी सुई जो होगी नहीं घूमेगी। ठीक है, तो जब आपने यहाँ एक बार यहाँ टच करा, एक बार यहाँ टच करा, अब आप इसके बीच में टच करोगे तो इसके बीच में एक बिंदु मान लो पी बिंदु ऐसा है जहाँ पे आपकी सुई में कोई विक्षेप नहीं हुआ, सीधी थी जैसे थी वैसी है। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, इसी स्थिति में क्या होगा आपका जो वी वी ए पी होगा, यानी वी ए पी जो होगा वो बराबर हो जाएगा सेल के ईएमएफ के बराबर।
यानी वी ए पी जो था वो सेल के इन दो बिंदुओं के बीच जो विभवांतर होता है वो आपस में क्या हो जाता है, बराबर। यानी वी, जो वी ए पी है और जो ये इस सेल के विभवांतर के बीच, इस सेल के जो बिंदुओं के बीच जो विभवांतर है वो आपस में बराबर हो जाते हैं। इसी स्थिति को हम बोलते हैं शून्य विक्षेप की स्थिति। तो यहीं से हम क्या करते हैं, क्या करते हैं, ये आपका विभवांतर आ जाता है, ठीक है। विभवांतर वी ए पी निकल गया ना, तो इस तरीके से हम वी ए पी की वैल्यू निकाल देते हैं। जहां पे शून्य विक्षेप की स्थिति होती है वही क्या होगा, उस सेल का क्या होगा, ईएमएफ होगा और दो बिंदुओं के बीच विभवांतर होगा। ये वाले दो केस नहीं लेंगे हम, कौन से लेंगे, ये वाला। तो अभी हम देखते हैं किस तरीके से हम निकालते हैं। तो जो अभी तक मैंने आपको बताया वो मैंने सब यहाँ पे थ्योरी में लिखा हुआ, आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। ये फर्स्ट केस है और ये सेकंड केस है, ठीक है, इसको आप पढ़ लेना। तो ये आपका तीसरा केस है, शून्य विक्षेप की स्थिति, जब आपका ई और वी ए पी क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं, ठीक है। इस स्थिति में क्या होता है, वी ए पी का मान हमें पता चल जाता है, यानी यही हमारा विभवांतर है, दो बिंदुओं के बीच विभवांतर, ठीक है, और सेल का ईएमएफ। तो देखो इन दोनों का मान कैसे निकालते हैं हम, विभव प्रवणता से हमें ये इसका मान निकालते हैं। कैसे, विभव प्रवणता क्या होता है, प्रति एकांक लंबाई, लंबाई में विभव पतन की दर को विभव प्रवणता कहते हैं। इसको हम स्मॉल के से दर्शाते हैं, ठीक है। प्रति एकांक लंबाई यानी नीचे रखेंगे हम लंबाई एल, ठीक है, और विभव पतन यानी वी, अब हमने यहाँ पे एपी ले रहे हैं तो वी ए पी ले लेते हैं, ठीक है। तो प्रति एकांक लंबाई यानी अगर आप एक लंबाई एक मीटर ले रहे हो तो उसमें कितना विभव का पतन हुआ है, ठीक है, उसी को हम विभव प्रवणता कहते हैं। इसको वोल्ट पर मीटर इसकी यूनिट होती है, ठीक। तो अभी अगर हम इस वाले डायग्राम में देखें, अगर अभी हम इसमें देखें तो हमारा जो शून्य विक्षेप की स्थिति कहाँ आई है, ए पी के बीच आई है, तो माना यहां से यहां तक की लंबाई हम ले लेते हैं एल, ये आपको जो आप सवाल करोगे तो उसमें दी होगी, ठीक है। ये एल है और ये सेल का ईएमएफ ई है, तो इसका मान हम रख देते हैं जो अभी हमने फॉर्मूला लिखा। तो यानी जो ए पी था हमारा वहां तक की हमने जो लंबाई ले ली वो एल मीटर ले ली, ठीक है, एल मीटर। तो यहां पे अगर हम मान रखेंगे तो क्या हो जाएगा, K equal to V A P, ये दो बिंदुओं के बीच यही दो बिंदु थे वी ए पी, ठीक है, और एल की जगह ले लेंगे हम स्मॉल एल, तो यहां से वी ए पी की, वी ए पी का मान कितना आ गया, के इंटू एल, ठीक है। तो इसी, इसी फॉर्मूले का यूज करके हम क्या निकाल लेते हैं, विभवांतर निकाल लेते हैं। के की मल्टीप्लाई कर देते हैं एल से, और के क्या है, विभव प्रवणता। तब जब हम इसके न्यूमेरिकल करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और आपको पता है वी ए पी किसके बराबर था, शून्य विक्षेप की स्थिति में ई के, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं ठीक, तो इस तरीके से हमने क्या करा, विभवांतर को निकाल दिया और सेल का ईएमएफ भी आप इस यहाँ से निकाल सकते हो। शून्य विक्षेप की स्थिति में तो जितना आपका विभवांतर होगा उतना ही सेल का ईएमएफ भी होगा। ठीक है, तो इतना था ये। I hope आपको ये समझ में आया होगा। मैंने आपको डीपली ये थोड़ा समझाया है। अगर कुछ भी आपको दिक्कत हो तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं आपको उसमें अच्छे से और दोबारा इसको समझाने की कोशिश करूंगा। ठीक है, तो thank you.